नैनम छिद्नन्ती सस्त्राने नैनम दहती पावकाः यानी ना सस्त्र जिसे काड़ सकते हैं ना अगनी जिसे जला सकती हैं देश के लिए बलिदान देले वाले ऐसे ही होते हैं उन्हें अम्रत्व प्रात्त होता है वो प्रेरणा के पुष्प बनकर पीड़ी दर पीड़ी अपनी सुगन्द विखेड़ते रहे इसलिए आज इतने बर्षवबाद भी अमर शहीद भगत्सी राजगुरू और सुख्देव के बर्द्यान की घाथा देश के बच्चे बच्चे की जुबान पर क्या आप कल्पना कर सकते हैं एक हुकुमत जिसका दुनिया के इतने बड़े हिस्से पर इसके बारे में कहां जाता था कि उनके शासन में सूर्य कभी अस्त नहीं हुआ इतनी ताकतवर हुकुमत एक 23 साल के युवक से भैवीत हो गई थी शहीद भगत्सी प्रावकरमी होने के साथ साथ विद्वान भी थे चिंतक थे अपने जीवन की चिंता किये बगए भगत्सी और उनके क्रांती भी साथ को ऐसे साहसिक कारियों को अंजाम दिया जिनका देश की आजादे में बहुत बड़ा योगदान रहा हुआ है शहीद वीर भगत्सी के जीवन का एक और खुबसरत पहलू यह है कि वे टीमबर्ग के महतों को बखु भी समझते थी लाला लाजपात राय के प्रति उनका समर्पन हो या फिर चंतरशेकर राजा, सुक्वे, राजगूरू समेथ कई क्रांतिकारियों के साथ उनका जुड़ा उनके लिए कभी व्यक्तिगत गवरों महतों को नहीं राखु वे जब तक जीए सिर्फ एक मिशन के लिए जीए और उसी के लिए उन्होंने अपना बलिदान दे द हम अपने स्वतंतरता सेनानियों से प्रेणा ले उनके आदर्शों पर चलते हुए उनके सपनों का भारत बनाए यही उनके प्रति हमारी सत्तौत थांजली भूटी है शहीदों के समारत उनके नाम पर स्थानों और स्वस्थानों के नाम हमें कर्तव्य के लिए प्रेणा देते हैं शहीद बगत्थी के नाम से चंडिगड एरपोर्ड का नाम इस दिशा में एक और कदम है मैं चाहूंगा अमरित महोत्षाव में हम जिस तरह स्वतनत्रवा सेनानियों से जुड़े विशेश अवसरों पर सेलिबिरेट कर रहे हैं उसी तरह 28 सिस्थम्बर को भी हर युवा कुछ नया प्रयास अवर्ष्च कर रहे हैं मैं समस्त्र देश वास्चों के साथ साहस और विर्था की प्रतिमूर्थी शहीद वीर भगत्री को नमन करता हूँ